Okay, so good morning all of you. तो जैसे हम लोग अगर देखें तो हम लोग last class conversion of interest rate सीखे थे, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे what is I two. I two का मतलब क्या है? आई टू का मतलब क्या है बोलिए? आई टू का मतलब अगर मान लो ये है फाइव परसेंट, तो इसका मतलब क्या है, मेरे को हाफ ईयरली इफेक्टिव कितना मिलेगा? ढाई परसेंट। और सालाना मेरे को अप्रोक्सीमेटली कितना मिलेगा? पाँच परसेंट। एंड ईयरली इफेक्टिव मेरा रेट कितना आएगा? वन पॉइंट जीरो टू फाइव का स्क्वायर माइनस वन। तुम लोग को यही चीज सिखाया जाएगा आज। जैसे मान लो अगर आई फोर है, आई फोर बोलता है बारह परसेंट, सालाना अप्रोक्सीमेटली मेरे को कितना मिलेगा? बारह परसेंट। क्वार्टरली इफेक्टिव कितना मिलेगा? तीन परसेंट। और सालाना इफेक्टिव कितना मिलेगा? One point zero three to the power four minus one. ये चीज समझना पड़ेगा हम लोग को, ठीक है। हाँ, अब जैसे मान लो हम लोग को आई फोर दिया हुआ है टेन परसेंट, बोला है आई निकालने, तो कैसे निकालेंगे? One plus I four by four whole to the power four is equal to one plus I, ठीक है। तो one plus zero point one by four whole to the power four is equal to one plus I, ठीक है। तो क्या आएगा बोलना? My screen is blurry, my screen is blurry, just hold on for a minute. जो मैं दिखा रहा हूं वो ठीक है, जो मैं प्रेजेंट कर रहा हूं वो चीज ठीक है एकदम, मेरा स्क्रीन एकदम क्लियरली दिख रहा है। अभी मैंने स्क्रीन शेयर किया है, तो स्क्रीन शेयर वाला जो पार्ट है वो सही है, मेरे को मत देखो, ठीक है, ओके। तो one point zero two five to the power four minus one, is it clear? तो यहां से आई निकाल के बताइए कितना आ रहा है। देखो तो श्रद्धा मैम ने ग्रुप में असाइनमेंट भेजा है क्या? चेक करो सब लोग। हाँ, श्रद्धा मैम ने भेजा है, वो असाइनमेंट खोल लो। ये बेसिक चैप्टर्स का असाइनमेंट है, ठीक है, ये बेसिक चैप्टर्स का असाइनमेंट है।
मिला सबको? असाइनमेंट मिल गया? ठीक है, ओके। अब एक चीज समझना, अब जैसे अगर हम बोलता है आई 0.5, ये क्या है? आई 0.5 बाई 0.5, ये क्या है? ये है 2 ईयरली इफेक्टिव रेट। 2 ईयरली इफेक्टिव रेट का मतलब क्या होता है? 2 साल में एक बार कंपाउंडिंग होगा। 2 ईयरली इफेक्टिव रेट का मतलब क्या होता है? 2 साल में एक बार कंपाउंडिंग होगा। Is it clear? हाँ, ओके। तो अब जैसे मान लो मैं क्या इक्वेशन बना सकता हूं, 1 प्लस आई का square is equal to 1 plus I 0.5 by 0.5। क्यों? क्योंकि ये भी 2 साल का है और ये भी 2 साल का है। Is it clear? दोनों चीज दो दो साल का है। Is it clear? Yes और no? Udit Chaudhary, Yasharth, Ishan, is it clear? Yash, okay, Shoaib, Bhuvan Joshi, ठीक है, ओके, आभास कोचर, ठीक है, ओके। अब जैसे हेडिंग लगाना, क्या हुआ, चला रहा है, force of interest, force of interest. तो सुनो, फोर्स ऑफ इंटरेस्ट, यशार्थ अब आपके तरफ से प्रॉब्लम है, मैंने जो स्क्रीन शेयर किया है उस पर ध्यान दो, जो स्क्रीन शेयर किया है वो भी ब्लरी है क्या? किसको किसको ब्लरी दिख रहा है? हाथ उठाओ। तभी शोएब को ब्लरी दिख रहा है जो स्क्रीन शेयर किया है वो भी, ठीक है, ठीक है। तो force of interest, force of interest ध्यान से सुनना। अभी जैसे हमने आई पढ़ा, हमने आई टू पढ़ा, हमने आई फोर पढ़ा, डॉट डॉट, हमने आई ट्वेल्व पढ़ा, हमने आई थ्री सिक्सटी फाइव भी पढ़ा, मतलब डेली कंपाउंडिंग हो रहा है। अब जैसे मान लो जैसे जैसे ये फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग बढ़ता है ना, वैसे वैसे सिचुएशन बहुत कंबरसम हो जाता है। मतलब जैसे, जैसे मान लो स्टॉक मार्केट, तो स्टॉक मार्केट में क्या होता है, हर सेकंड का रिटर्न्स आता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, because जो स्टॉक प्राइस है वो हर सेकंड चेंज होता है, 90.2, 90.5, 89.5, 88.5, 92 पॉइंट, तो बेसिकली वो हर सेकंड चेंज हो रहा है। तो उस टाइप के चीजों के लिए हम लोग फोर्स ऑफ इंटरेस्ट का यूज करेंगे, जो है कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग।
कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग, ठीक है। तो कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग का मतलब क्या होता है, एक फोर्स जो मेरा फंड को ग्रो करने में मजबूर कर रहा है, उस फोर्स को बोलते हैं फोर्स ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है। इसका एक बहुत कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला है जो हम लोग को लर्न करने का दरकार नहीं है, हम लोग को खाली एंड रिजल्ट से मतलब है, ठीक है। ध्यान देना, बेसिकली क्या बोलता है, वन प्लस आई मेरा क्या है, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर है, इसको हम लोग इक्वेट करेंगे e to the power delta से, और डेल्टा मेरा क्या है, डेल्टा मेरा है force of interest. Words use करेगा कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग या फिर फोर्स ऑफ इंटरेस्ट। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, वर्ड्स यूज करेगा कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग या फिर फोर्स ऑफ इंटरेस्ट। तो ई पावर डेल्टा मेरा क्या हो गया, एक साल का अक्यूमुलेशन फैक्टर। उसी तरीके से हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, one plus I to the power n is equal to e power delta n. तो ई पावर डेल्टा एन मेरा क्या हो गया, एन ईयर्स का अक्यूमुलेशन फैक्टर। तो एन ईयर्स का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या हो जाएगा, one by e to the power delta n, which is what, e to the power minus delta n. ध्यान से सुनिए, फोर्स ऑफ इंटरेस्ट का मतलब क्या होता है, मेरा टाइम पीरियड अब इतना छोटा हो गया है कि हम उसको टाइमलाइन पे प्लॉट ही नहीं कर पा रहे हैं। Basically I infinity is what, delta, माने फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग अब बहुत ज्यादा बढ़ गया है, फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग अब बहुत ज्यादा बढ़ गया है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, आई में और आई टू में बहुत फर्क है, आई टू में आई फोर में फर्क है, बट I three sixty five और I three sixty six में ज्यादा फर्क नहीं है, I three sixty six और I three seventy में ज्यादा फर्क नहीं है, बात को समझिए, ठीक है। तो बेसिकली फ्रीक्वेंसी ऑफ कंपाउंडिंग एक जगह पे जाके मिल जाता है, तो वो मिलने वाला पॉइंट को हम लोग डेल्टा बोलेंगे। आज जैसे मान लो, आ, जैसे बहुत बार क्या होता है, आपको बोलेगा सालों साल, मतलब पचास साल का पॉलिसी है, और अगर वीकली कंपाउंडिंग का बात हो रहा है, हर हफ्ता कंपाउंडिंग हो रहा है, तो बहुत दिक्कत हो जाएगा उसको करने में, क्योंकि एक साल में fifty two point one eight weeks होता है, फिर पचास साल है, तो उसको कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग मान के हम लोग कर सकते हैं सबको, अपना ईज के लिए, अपना ईज के लिए उसको कंटिन्यूअस कंपाउंडिंग मान के हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। ओके, ये लिख लेना प्लीज। अब जो असाइनमेंट मैम ने ग्रुप में भेजा है, सबको मिल गया असाइनमेंट ग्रुप में पीडीएफ मिला होगा, ठीक है। इस सब का मैं हार्ड कॉपी नहीं दे रहा हूं, क्यों नहीं दे रहा हूं, ये सारे मटेरियल के ही क्वेश्चंस हैं, बट हमने एफर्ट लगा के मटेरियल से क्वेश्चंस छांट के लाया है ताकि पूरा मटेरियल पढ़ना नहीं पड़े।
इन द कमिंग ईयर्स हम लोग अपने सिस्टम से पूरा मटेरियल हटा ही देंगे। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप है। मटेरियल में बहुत सारा क्वेश्चंस है। Basically equations of value is your chapter 9 और 10। तो बेसिकली बोलने का मतलब क्या है, चैप्टर 9 तक का पूरा चीज हमने इसमें दे दिया है, तो आपको बस इस पे फोकस करना है। और भी कुछ होगा तो हम करा देंगे, कुछ मटेरियल से पढ़ना होगा तो एक्सप्लिसिटली बोल देंगे कि ये पढ़ लीजिए, बट काम जितना आसान हो सके वो हम लोग करेंगे, ठीक है। और एक समरी आएगा आज एक, वो समरी पीडीएफ में कभी भी पढ़ सकते हो, उसमें पूरा CM1 का समरी है। तो मान लो जैसे जैसे कहीं घर से बाहर निकला, कहीं जा रहा है, कुछ भी कर रहा है, फोन हमेशा इंसान के पास में रहता है, वो समरी वहीं से पूरा रीड करेगा, जितना बार रिवीजन करेगा उतना कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा, ठीक है। और पेपर बी में Excel का बेसिक्स क्लास खत्म करके रखना है। और हम अभी देखो आगे आगे बढ़ा रहे हैं, मैम इक्वेशंस ऑफ वैल्यू तक का पेपर बी का क्लास करा चुकी है, तो वहां तक तुम लोग को रिकॉर्डिंग में ही देखना है, तब तक पेपर बी का क्लास नहीं होगा जब तक तुम लोग सब नहीं कर लेते हो, ठीक है। I am giving you all time. चलो ठीक है, अब असाइनमेंट में क्वेश्चन नंबर 5 देखो, क्वेश्चन नंबर 5 देखो, सबको मिला असाइनमेंट? क्वेश्चन नंबर 5 ग्रुप में आया है, ठीक है। तो डेल्टा हम लोग को कितना दे दिया है, 8% दे दिया है। बोलता है आई निकालिए, बहुत सिंपल है। इधर देखो सब लोग बोर्ड पे, बोर्ड पे देखो, डेल्टा दे दिया है, तो e to the power point zero eight is what, 1 plus I, यहां से आई निकाल लो, आंसर आ जाएगा। F X eighty two E S plus calculator use करेंगे। अब आई आ गया तो बोलता है आई फोर निकालो, कैसे निकालेंगे? 1 plus I is equal to 1 plus I four by four whole to the power 4, यहां से आई फोर आ जाएगा। फिर बोलता है हम लोग को डी ट्वेल्व निकालो, तो 1 plus I is equal to 1 by 1 minus D twelve by twelve whole to the power 12। Is it clear? ये तीनों निकालिए फटाफट से, ये तीनों फटाफट से निकालिए। 2 महीना जो बच्चा क्लास कर लिया और अगर वो बच्चा फेल हो जाता है तो पूरा पैसा वापस कर देंगे। अगर कोई बच्चा हमको मेरे सामने आके ये चीज बोल दे कि सर आपका सारा क्लास अटेंड किए थे और हम फेल हो गए, उसका पूरा पैसा वापस कर देंगे। हो नहीं सकता ये चीज। आंसर्स भी पीछे में दिया हुआ है, मिला लेना, ठीक है। जितना प्रैक्टिस कर सकते हो करो, जितना प्रैक्टिस कर सकते हो करो, और क्लास कॉपी को एकदम पूरा अच्छा से बनाना है, ठीक है।
इसका पार्ट थ्री देखना, क्वेश्चन नंबर फाइव का पार्ट थ्री देखना, ठीक है। हम लोग को बोला है डी दे दिया है नौ percent, I D two I twelve और डेल्टा निकालने बोला है, ठीक है। डी दे दिया है नौ परसेंट, आई निकालने बोला है, तो I by one plus I is equal to what, point zero nine, yes और नो, है ना, ठीक है। अब यहां से आई सॉल्व कर लेंगे, कर लो। और एक बार मेरा आई आ गया, फिर हमको बोलता है डी टू, तो डी टू तो डी से भी निकल जाएगा। One minus D is one minus D two by two का स्क्वायर। उसके बाद हमने बोलता है आई ट्वेल्व निकालो, जो कि हम आई से निकाल सकते हैं, तो one plus I is equal to one plus I twelve by twelve whole to the power twelve. उसके बाद हमने बोलता है डेल्टा निकालो, तो इधर देखो वन माइनस डी क्या है, वन माइनस डी क्या है, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, और एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होगा, e to the power minus delta. इस तरीके से दिमाग चलाइए, दिमाग चलाइए। वन माइनस डी मतलब क्या हो गया, एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर, और डेल्टा में एक साल का डिस्काउंटिंग फैक्टर क्या होता है, e to the power minus delta. Solve करिए क्वेश्चन नंबर फाइव के तीन पार्ट्स है, तीनों को सॉल्व कीजिए, आप लोग को टाइम दे रहा हूं, सॉल्व करिए।